एपिसोड की शुरुआत में हम टेसाई को देखते हैं, वो हनातुरो को ज़बरदस्ती लेके आता है रेंजी और बाकी सबको ठीक करने के लिए। तो हनातुरो हाँ बोल देता है। तभी सीन रुकिया पर शिफ्ट होता है। वो अपने हार्डो स्पेल से अटैक करती है, पर लेडी बाउंट उस अटैक को डॉज कर लेती है और कुरोडो पर अपना अटैक करती है तो कुरोडो बेहोश हो जाता है। तभी बाउंट ओरिहिमे पर अटैक करती है तो रुकिया उसे बचा लेती है। तभी लेडी बाउंट अपनी दूसरी टेक्निक यूज़ करने वाली होती है, पर उसकी डॉल बोलती है, ये टेक्निक अभी परफेक्ट नहीं है, इसे यूज़ मत करना। तभी वो अटैक कर देती है, पर अटैक बेकार हो जाता है। तो उसकी डॉल बोलती है, देखा मैंने बोला था तुमसे, तो अभी तुम थोड़ा ब्रेक ले लो और मेडिटेट करो। तो बाउंट बोलती है, तुम चुप रहो। तभी ओरिहिमे कुरोडो के पास जाती है तो कुरोडो बोलता है, हम मॉड पिल्स है, हमें कुछ नहीं होता, हम नहीं मरते, भले हमारी गिगाई को कुछ भी हो जाए, पर हमें चोट लगती है और हमें अभी यहाँ से भागना चाहिए। तभी हम बाउंट को देखते हैं, वो रिलैक्स होती है और अपनी डॉल को बोलती है, खुश? तो उसकी डॉल हाँ बोलती है। फिर लेडी बाउंट अपनी स्वॉर्ड को फेंक देती है रुकिया पे, पर बीच में मबाशी आता है और अटैक को रोक लेता है और लेडी बाउंट को बोलता है, तुम जाओ अभी, मैं यहाँ सब संभाल लूँगा। तो लेडी बाउंट बोलती है, क्या हुआ है तुम्हारे साथ? तो मबाशी बोलता है, मेरे साथ कुछ गलत नहीं हुआ है, उल्टा मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो दोनों एक दूसरे को भला बुरा बोलने लगते हैं। तभी मबाशी रुकिया और बाकी के पास आता है और अपनी डॉल को बुलाता है जायगाडी रीड से। तभी वहाँ पे एक चूहे जैसी डॉल ज़मीन से आती है। तभी वो डॉल लेडी बाउंट के पास जाती है और उस पर अटैक करती है। तो मबाशी लेडी बाउंट को बूढ़ी और बदसूरत बोलता है। तभी लेडी बाउंट वहाँ से गुस्सा होके निकल जाती है। तभी रुकिया अपना हार्डो स्पेल मारती है तो मबाशी उसे डॉज कर लेता है। तभी डॉल रुकिया एंड टीम को बहुत परेशान करने लगती है। तो मबाशी बोलता है, अभी हमने उन लोगों के साथ बहुत खेल लिया है, तो अभी हम हमारा काम करते हैं। तभी डॉल रुकिया के पीछे स्पीड से जाती है, फिर नीचे से ऊपर से सारी जगह अटैक करती है। फिर डॉल ओरिहिमे को परेशान करने लगती है तो रुकिया एक पाइप उठाती है और डॉल पर मारती है तो डॉल नीचे गिर जाती है। तो सब रुकिया की तारीफ करने लगते हैं। फिर डॉल ओरिहिमे के पीछे से अटैक करती है तो रुकिया ओरिहिमे को नीचे गिरा देती है और वो डॉल रुकिया के अंदर चली जाती है। तभी रुकिया नीचे गिर जाती है तो मबाशी हंसने लगता है और एक बार चुटकी बजाता है तो रुकिया खड़ी हो जाती है और मबाशी के कंट्रोल में आ जाती है। तभी सीन लिरिन पर शिफ्ट होता है। वो बोलती है, अभी मैं क्या करूं? तभी इचिगो इजुरू से पूछता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो इजुरू बोलता है, कैप्टन हित्सुगाया ने हम चार लेफ्टिनेंट्स को ह्यूमन वर्ल्ड में भेजा है, तो अभी तुम आराम से बैठो, मैं इन दोनों को संभालता हूँ। तभी डॉग इजुरू पर अटैक करती है तो इजुरू उसे डॉज कर लेता है और बोलता है, सोल सोसाइटी ने हमें यहाँ बाउंड्स को रोकने के लिए भेजा है, तो अभी तुम तैयार हो जाओ। तभी डॉग इजुरू पर अटैक करती है तो इजुरू अपनी जानपाक्टो का नाम लेता है, रेज your head वाबिसुके। तभी इजुरू डॉग पर अटैक करता है। तभी डॉग अपना एक बॉल इजुरू पर मारती है तो इजुरू उसे अपनी जानपाक्टो से रोक लेता है। फिर वो डॉग वो बॉल को वापस से अपनी बॉडी के साथ कनेक्ट कर देती है। फिर डॉग वापस से इजुरू पर अटैक करती है तो इजुरू उसे अपनी जानपाक्टो से वापस से रोक लेता है। तो डॉग वो बॉल को फिर से बुला लेती है तो वो बॉल नीचे ही अटक जाता है। डॉग उसे हिला नहीं पाती क्योंकि वो बहुत भारी हो गया होता है। तो इजुरू बोलता है, वाबिसुके की पावर है, वो जिसे भी छूता है वो दो गुना ज़्यादा भारी हो जाता है। तुम्हारी लोहे की बॉडी अब लिमिट पर पहुंच गई है। तभी इजुरू बोलता है, जल्दी तुम यहाँ से निकलो। तो इचिगो निकलने जाता है तो बीच में कोगा आ जाता है। तभी कोगा नीचे से लोहे की बड़ी पोल को उठाता है और इचिगो पर अटैक करने लगता है। तो इचिगो मन में बोलता है, ये आदमी बहुत स्ट्रांग है। तभी इचिगो अपनी जानपाक्टो से वो पोल तोड़ देता है। तो कोगा इचिगो को नीचे पटक देता है और बोलता है, तुम सरप्राइज हो गए, तुमने नहीं सोचा होगा कि एक आदमी के पास इतनी ज़्यादा पावर और स्ट्रेंथ है। हम बाउंड के पास इटर्नल लाइफ होती है, हमें हमारी मेंटल स्ट्रेंथ को और ताकतवर बनाना पड़ता है हमेशा के लिए ज़िंदा रहने के लिए। इसीलिए मैंने बहुत कड़ी ट्रेनिंग की है इसे और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। तभी वो अपने हाथ से इचिगो को मारता है तो इचिगो उसे डॉज कर लेता है। तभी हम इजुरू और डॉल को देखते हैं फाइट करते हुए। डॉल इजुरू पर भारी पड़ने लगती है। तभी कोगा इचिगो का गला पकड़ लेता है और बोलता है, अभी बस मुझे वेट करना है जब तक तुम सांस लेना बंद करो तब तक। तभी इचिगो कोगा को लात मार के अपने से अलग करता है। तभी कोगा को इचिगो के अंदर से केन की याद आती है तो वो रुक जाता है। तो इचिगो पूछता है, क्या हुआ तुम्हें? तो कोगा बोलता है, मैं बहुत ज़्यादा जी लिया इसीलिए और लोग पैदा होते हैं और वो बूढ़े भी होने लगते हैं। मैं हद से ज़्यादा जी लिया पर अब बहुत हुआ, पर जो लाइफ मैं जीना चाहता था वो नहीं जी पाया। तभी कोगा वापस से केन को मरते हुए याद करता है। तभी वो प्रेजेंट में आता है और चिल्ला के डॉग बोलता है, इजुरू ने डॉग को मार मार कर बहुत भारी कर दिया होता है जिससे कि, कि डॉग हिल नहीं पाती। तभी कोगा बोलता है, तो बच्चे अभी तक तुमने कुछ नहीं देखा ज़िंदगी में। तभी कोगा वहाँ से डॉग को लेके चला जाता है। तभी हम लिरिन को देखते हैं, वो रोने लगती है। तभी उसको को बीच में कोन दिखता है तो वो कोन को घोड़ा बना के उराहारा के घर के लिए निकल जाती है। तभी सीन ओरिहिमे पर शिफ्ट होता है। वो बोलती है, रुकिया के साथ ये क्या हो रहा है? तभी मबाशी रुकिया से पूछता है, क्या नाम है तुम्हारा? तो रुकिया बोलती है, रुकिया कुचकी। तो मबाशी रुकिया से पूछता है, तो तुम मेरे लिए काम करोगी? तो रुकिया हाँ बोलती है और ओरिहिमे का गला पकड़ लेती है। तभी एपिसोड ख़त्म।